हेलो, जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आई होप बहुत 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 अच्छे हों और माता रानी सब पर अपनी कृपा बनाए रखें। तो यहाँ पर ये पायल जो मैंने दिखाए ना, चांदी की पायल है और रखे रखे कैसे काली हो जाती हैं। मैं सोच रही थी यही पहनूँगी, लेकिन इनकी शकल सूरत देख के ना मैंने कहा अब इनको बाद में साफ़ करूँगी और कुछ और पहन लेती हूँ। और आज ये करवा चौथ का दिन है, उस दिन का ब्लॉग है क्योंकि घर में इतनी ज़्यादा व्यस्तता, इतने ज़्यादा काम पेंटिंग डेंटिंग की वजह से थे कि मैं ये ब्लॉग आप लोगों तक पहुँचा नहीं पाई, डाल नहीं पाई, टाइम नहीं मिला। तो आज मैंने कहा चलो आज मैं इसको एडिट करके आप लोगों तक पहुंचाती हूँ। और उस दिन मेरा मूड बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो गया था। सच में ये पेंटिंग वेंटिंग कराना आसान नहीं है घर में जब आप रह रहे हो जिस घर में, और सारे सामान हटाना और कराना, पूरा घर समझ लीजिए बहुत ज़्यादा मेहनत हो जाती है। और जब किचन में आज ही उन्होंने पेंट किया ना तो क्या हुआ कि मैं यहाँ काम में जब लगी, तुरंत का पेंट हुआ था और बालों में मेरे लग गया। मैंने बाल धुले थे तो बालों को बाँध नहीं रखा था, पीछे से खुले हुए थे और बालों में पेंट जब लग गया ना तो बड़ा ही मूड डिस्टर्ब, क्योंकि आजकल की ये पेंट जो है हम महँगे अच्छे ख़रीदते हैं ताकि दीवालों में शाइनिंग बनी रहे, छूटे ना। तो ये कहीं लग भी जाए ना तो छूटते नहीं है, बड़ी मुश्किल हो जाती है। मैंने बालों में से बड़ी मुश्किल से पेंट को छुड़ाया रगड़ रगड़ के, तो मूड एकदम डिस्टर्ब हो गया। और सुबह से मैं ऐसी ही बनी रही, कुछ पहनने का, जबकि करवा चौथ पे सुबह ही तैयार होके लोग घूमने लग जाते हैं, मतलब सुबह दोपहर से भाई होना भी चाहिए, करवा चौथ का त्यौहार है, साल भर में आता है। लेकिन मेरे घर में काम की वजह से इतनी डस्ट, गंदगी, धूल, सारे सामान ऐसे बिखरे हुए थे पूरे घर में कि मन ही नहीं कर रहा था, ऊपर से सर दर्द होने लग गया। तो बस मैं जब शाम को जब बना लिया खाना पीना, मतलब दीक्षा ने काफ़ी हेल्प करी, तो जब बन गया उसके बाद तो तैयारी करी कुछ पूजा की। और एक ऐसा दिन होता है जिस दिन खुद को तैयार करो, खाना पीना भी अच्छा बनाओ और उसके बाद पूजा पाठ की भी तैयारी करो, तो बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं। तो मैं फटाफट से भाई जितना हो सका, क्योंकि ये दिन जो होते हैं बहुत हमारे लिए ख़ास होते हैं और ख़ास दिन को यादगार बनाने के लिए हमको पूरी कोशिश करनी चाहिए। यही यादें हैं जो हम बाद में कभी मतलब बूढ़े हो जाएंगे तो देखेंगे तो ऐसे करते थे हम, फ़ोटो वीडियो वगैरह बना के अब रख लेने चाहिए। पहले तो ये चीज़ें नहीं थी, अब जब ये सारी चीज़ें हो गई हैं तो यादगार के। और सबसे ज़्यादा मैं यही कहूँगी, हर हर दिन को वैसे तो कोशिश करनी चाहिए कि बहुत अच्छे से जीने की कोशिश करनी चाहिए हर, क्योंकि हम ना कई बार सोचते हैं कि और अच्छे दिन आएंगे और कुछ अच्छा होगा, लाइफ में बदलेगा, लेकिन जो हमारे बीत रहे हैं ना यही दिन अच्छे हैं, इन्हीं में जितने अच्छे से हो सक सके अपनी लाइफ को जीने की कोशिश करनी चाहिए, खुश रहने, अपनी ज़िम्मेदारी किसी और को नहीं देनी चाहिए, कोई और हमें खुश रखेगा तभी हम खुश रहेंगे। खुद को खुश रखने के लिए हमें खुद ही मेहनत करनी चाहिए कि हम कैसे खुश रह सकते हैं, किसी और के ऊपर ये ज़िम्मेदारी हम नहीं दे सकते हैं।
और हर दिन ये सोचना, हमें कुछ नहीं पता है कि अगले दिन, अगले पल, इतनी सारी मैं ऐसे ना, मेरी पता नहीं क्या कैसी आदत है, मैं बहुत सारी चीज़ें देखती रहती हूँ, जैसे पढ़ती रहती हूँ, न्यूज़ में देखती रहती हूँ तो कुछ नहीं पता है हमारे साथ अगले पल क्या हो जाए, अगले दिन क्या हो जाए। जो भी है हमारे पास, हमारी लाइफ जो भी है, जैसी भी बीत रही है, इसको खूब अच्छे से इंजॉय करो, खूब अच्छे से जियो, यादगार बनाने की कोशिश करिए, खुश रहने की सबसे पहली बात जो है ना, वो खुश रहने की कोशिश किया करिए। और जो हमारी लाइफ में है, जैसा है, वो बदल नहीं जाएगा, हमको उसी में खुश रहने, आगे अच्छा बेहतर करने का प्रयास हमेशा जारी रखें, हमेशा हमेशा ही कोशिश करते रहें, लेकिन जो चीज़ हमारे पास है, जैसा भी है, जो भी है, उसी में खुश रहने की कोशिश तो पूरी ही करनी चाहिए। और हमारे यहाँ इस तरह से पूजा पाठ होती है शाम के टाइम में ही, बहुत लोग दोपहर में, बहुत लोग शाम को कथा सुनते हैं, पूजा होती है, सब औरतें इकट्ठा होके ना। हमारे यहाँ करवा चौथ पे ऐसे ही शुरू से होता आया। हम जब से पहले मायके में थी तो मम्मी मेरी रखती थी और ससुराल में गई तो जेठानी रखती थी, तो उन्हीं के साथ मैंने पूजा पाठ शुरू करी थी। तो जैसा वहाँ करती थी मेरी जेठानी ना, फिर वैसे ही मैं भी करना शुरू कर दी, तो वैसे ही आज भी करती हूँ। और कुछ मतलब ऐसा नहीं है कि अलग। तो शाम के टाइम में ही खाना पीना बनाने के बाद सब कुछ, और फरे मेन फरे बनते हैं जो आप लोगों के यहाँ क्या बनता है, किससे मतलब पारण किया जाता है, इसी तरह से आप लोग भी पूजा करते हैं या क्या, थोड़ा बहुत जो आपको लगे कि अलग है या फिर आप भी ऐसा करते हैं, ज़रूर बताइएगा, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। और मैं सिर्फ इसीलिए आप लोगों से ब्लॉग शेयर कर रही हूँ क्योंकि बहुत सारे लोग इंतज़ार करते रहते हैं, बहुत सारे कमेंट आते हैं कि आप ब्लॉग नहीं डालती, तो ये मैंने कहा कि छोटा सा ब्लॉग करवा चौथ का बना लेती हूँ और आप लोगों से शेयर कर दूँगी, क्योंकि मुझे भी बहुत अच्छा लगता है जब आप लोगों के कमेंट आते हैं, आप लोग बोलते हैं कि आप लोग मेरे वीडियो कितना पसंद करते हैं, तो बहुत अच्छा लगता है। इसलिए मैंने कहा छोटा सा ही सही ब्लॉग ज़रूर डाल देती हूँ। तो इस तरह से मैंने पहले चौकी सजाई, अपना सारा पूजा का सामान जो भी खाना पीना था सब कुछ लेकर यहाँ पे कलश रख के पूजा अर्चना करी। फिर चाँद निकल आया, फिर चाँद के फिर पहले दर्शन किए, जल चढ़ाया, दिया बत्ती जो भी था, दीपक धूप ये सब करके उसके बाद पतिदेव के, और यहाँ पर मेरे बच्चे सब खड़े हो गए थे, खड़े साथ में ही रहते हैं जब फैमिली बच्चे हैं ना, उनको भी देखने में अच्छा लगता है कि क्या कैसे हो रहा है। तो कई बार बीच बीच में मुझे तो इतनी हँसी आती है, बच्चे हंसाते भी मेरे बच्चे ना, कई लोगों को लगता है ना कि बच्चे इतने बड़े हो गए, फिर भी बच्चे मुझे खुद ही मतलब बताएँगे मम्मी आप ऐसा करो वैसा करो, ऐसे फ़ोटो वगैरह भी बोलेंगे कि इस तरह से फ़ोटो जैसे पापा के साथ पे ऐसे ऐसे करो मम्मी। तो मेरे बच्चे खुद कहते हैं, और सच में बच्चे जो होते हैं ना, जब बड़े हो जाते हैं, बेटी हो चाहे बेटा हो, माँ बाप के लिए वो सबसे बड़ी ताकत बन जाते हैं। हर जगह हर सुख दुख में हमारे साथ खड़े रहते हैं और इससे बड़ा ही सपोर्ट मिलता है हम लोगों को।
और यहाँ पर चाँद की पूजा अर्चना सबको जल देने के बाद पतिदेव की। और सच में हम कैसा भी रहे जो हमारी होता है कि मेरा यही होता है, प्रार्थना यही रहती है कि हमारा साथ बना रहना चाहिए, लड़ते झगड़ते, सुख दुख कैसे भी दिन जो बीत रहे हैं, वो तो बीत ही रहे हैं, लेकिन एक दूसरे के बिना सच में ज़िंदगी किसी से हम अपना सुख दुख जितने अच्छे से शेयर नहीं कर सकते। पति पत्नी का होता है, भले ही कैसा भी हो, लड़ें हम, झगड़ें हम, कुछ भी करें, लेकिन हर सुख दुख उन्हीं से होता है। और अगर जीवन साथी अच्छा मिल जाता है ना तो सच में और हम घर, ज़िंदगी में कुछ भी लाइफ में परेशानी आती रहे, हम झेल लेते हैं, उसको पार कर लेते हैं। लाइफ पार्टनर जो होता है ना, बहुत ही हमारे ज़िंदगी का सबसे अहम हिस्सा होता है। तो मैं तो प्रार्थना करती हूँ माता रानी सबको जो भी ज़िंदगी में जिसके मतलब लाइफ पार्टनर मिले, जिसे अच्छा मिले, जीवन अच्छे से बीते। तो बस हम लोग वहाँ पर पूजा अर्चना करें और उसके बाद वहीं पर पानी वगैरह पी लिया था। अब यहाँ पर खाना पीना हो रहा है हम लोगों का। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करें। बाय।